नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए ब्लॉग में। तो दोस्तों कैसे आप सब? उम्मीद करते हो सभी अच्छे होंगे और दिल से हमेशा यही प्रार्थना करती हूँ जितने भी मेरे यूट्यूब फैमिली है सभी अच्छे रहे। अभी दोपहर का टाइम हो रहा है, मैं इस वक्त घर पर आई हुई हूँ और सोनू अभी हॉस्पिटल में है। मम्मी आई है मेरी, शाम को आई है कल, लेकिन मेरे मम्मी आने से कोई मतलब नहीं है क्योंकि जैसे वो शाम को आई तो रात को जाने के लिए जीत कर रही थी, रात को मना कर दिया, इस वजह से बहुत ज़्यादा बहसबाजी हो रही थी। इतने दिन से मैं थोड़ा थोड़ा शेयर कर रही थी आप लोगों के साथ में, लेकिन अब मेरा मन करता है आप लोगों के साथ में मैं हर एक बात शेयर करूँ ताकि मैं थोड़ा सा हल्का हो पाऊँ। चाहे इसमें कुछ लोग मुझे बुराई मतलब बोले या फिर कुछ भी बोले, क्योंकि अब मेरे लाइफ में कुछ और फ़र्क नहीं पड़ रहा है। मैं घर पे इसलिए आई हूँ क्योंकि सोनू का जो पहले का कार्ड है ना, यानी जिस टाइम हॉस्पिटल से छुट्टी देते हैं, जो पीले कलर का कार्ड देता है, कुछ भी देता है, वो ले जाना ज़रूरी है क्योंकि उस रिपोर्ट को देखना चाह रहा है वो लोग। बोला कि वो रिपोर्ट लेके आओ, तो वो रिपोर्ट लेने के लिए घर पर आई हूँ। तो जब रिपोर्ट लेने के लिए घर पर आई हूँ ना, तो सोच रही हूँ दो रोटी बना के ले जाऊँ छोटू के लिए और सोनू के लिए। बाहर का वैसे भी वो लोग सब्जी खा नहीं पाते, खाली रोटी खाते हैं क्योंकि सर्दी का सीज़न है, उनको दही वगैरह नहीं दे सकती क्योंकि दोनों की खांसी और जुकाम लग रही है। तो थोड़ा सा सब्जी और थोड़ा सा जो है ये दो ही रोटी बनाऊंगी, थोड़ा सा सब्जी बना के लेके जाऊंगी। दोस्तों आप लोगों के सामने की बात है ना, तो मेरा पति मेरा साथ दे रहा है, पति का तो नाम है, बाकी मैं ही लेती हूँ। मुझे पता है गलत हूँ मैं हर तरीके से, लेकिन आते ना एक याद, बस वही बात है। मैंने कल मेरे पति को फ़ोन किया था, मैंने बोला मेरे को पैसा दे दो, मुझे थोड़ा पैसे की ज़रूरत है हॉस्पिटल में। बंदे ने मेरे को फूटी कौड़ी नहीं दिया। हमेशा उनको कॉल करती हूँ तो उल्टा मुझे सुनने को मिलता है और गलती मेरी है, मैं क्यों उनको फ़ोन करती हूँ, लेकिन फिर भी कर देती हूँ। क्या करूँ मैं, कुछ नहीं समझ पाती हूँ। और मेरा जो इस टाइम हालत है, आप लोग थोड़ा बहुत देख रहे हैं, लेकिन जो रियल लाइफ में जो रियल हालत है ना, वो मुझे पता है। मैं आज कई दिनों से नहीं सोई हूँ, ऐसा लग रहा है घर पे आते ही कि ना सो जाऊँ, लेकिन ये संभव नहीं है। मेरे पास डेढ़ घंटा का टाइम है, डेढ़ घंटे से पहले यानी एक बजकर तीस मिनट पर आ, मुझे वहाँ पहुँच जाना है हॉस्पिटल में, क्योंकि उसका इंजेक्शन है तीन चार, उस इंजेक्शन को जो है मुझे ला के डॉक्टर को देनी है, जब जाके डॉक्टर लगवाएंगे। और डॉक्टर ने ये बोला है उसके लिए रिपोर्ट कार्ड इसलिए मंगाया, उसका जो रिपोर्ट है वो ख़राब आया है, रिपोर्ट सही नहीं आया है, तो बोला रिपोर्ट कार्ड लेके आओ, अगर रिपोर्ट कार्ड देखने के बाद में वो कुछ करेंगे। और सुबह दोबारा से सैंपल दिया है लैब में, जो कल जो दिया था वो तो था ही, आज दिया है अलग से सुबह सैंपल।
उसका रिपोर्ट आएँगे शाम को छः से आठ के बीच में, वो भी पूरा रिपोर्ट नहीं आएगा, एक दो रिपोर्ट रह ही जाता है। तो दोस्तों, इतनी बड़ी मुसीबत के टाइम पे मेरा कोई नहीं है सहारा, ना तो मेरी माँ है, ना मेरा पति है। आज एक औरत की ज़िंदगी इतना ज़्यादा झंड बना दिया, आँखों से आँसू तक सूख गई है। अब तो रोती भी हूँ ना तो आँखों से आँसू भी आना बंद हो गई है। मम्मी आई है शाम को, बोल रही है मैं मिलने के लिए आई थी, मैं जाऊँगी, दूसरे के घर काम करना है, नहीं तो दूसरा हटा देंगे। अगर दूसरा हटा दिया तो मैं जयपुर नहीं रहूँगी, मैं सीधा गाँव चली जाऊँगी। मम्मी का ये कहना है। मैं उनके कहने से सहमत हूँ, उनके कहने का सम्मान करती हूँ और उनका उम्र है गाँव जाने का, हर तरह से मैं सहमत हूँ। लेकिन इस टाइम मेरी जो हालत है, मेरा बच्चा अकेला है, कभी उसका सैंपल लेके जाना, कभी क्या, और टाइम अगर बुखार वगैरह होता है ना तो मेरा बच्चा अकेला रह जाता है। लेकिन उसके क्या वो लग रहा है, क्या बोलते हैं उसको, ऑक्सीजन लग रहा है, उसका ऑक्सीजन लग रहा है। बच्चा है, कई बार नीचे कर देता है, कई बार कहता है नहीं लगाऊँगा, निकाल देता है, बहुत सारा परेशान करता रहता है, अकेले से नहीं हो पाता है। खाना लेने के लिए मुझे दूर जाना पड़ता है। पहले तो खाने का ढाबा वगैरह फिर भी सामने दिख जाता था, वहाँ से गवर्नमेंट ने हटा दिया, बहुत दूर जाना पड़ता है। और दवाई लेने के लिए तो और ही दूर जाना पड़ता है। मेरे पति को सब कुछ बातें, मेरा कौन रिश्तेदार है, कौन साथ देने वाला है, सब कुछ पता है। मेरे पास पैसा है कि नहीं है, ये इतना तो आप लोगों को भी पता है कि है ना, एक औरत को इस तरह से छोड़ दिया, रात दिन रात दिन करते करते क्या हो रही हूँ मैं, जिंदा पागल बन गई हूँ। जिंदा पागल बोलते हैं ना, उससे भी खतरनाक बन गई हूँ मैं। लेकिन फिर भी मेरा कोई मदद नहीं कर रहा है। अब कल रात को तो मैंने किसी भी तरह से मेरे मम्मी को रोक लिया, लेकिन अगर वो आज रात को रुक गई ना तो मुझे पता है उसके बाद में क्या कयामत आने वाली है। शायद मैं उनके गुस्से को ना झेल पाऊँ। और ये मैं भगवान के चरणों की सौगंध खा के कहती हूँ, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, भगवान की कसम। और बच्चों को मैं सौगंध इसलिए नहीं खाऊँगी क्योंकि मेरा बच्चा बहुत ज़्यादा बीमार रहता है, बहुत ज़्यादा बीमार है। मेरा अंतर आत्मा ना चीख चीख के रो रहा है कि भगवान कि मतलब क्या हो रहा है मेरे साथ, क्या हो रहा है। जहाँ मेरी माँ ने मेरे साथ छोड़ दिया, बच्चे का ऑक्सीजन लग रहा है, फिर न्यूमोलाइजेशन हो रहा है, ग्लूकोज चल रहा है, दूसरे हाथ में से ब्लड वगैरह निकल रहा है सैंपल के लिए, उसके बावजूद भी मेरी माँ जा रही है मेरे को छोड़ के, ये सब देखते हुए भी। भगवान ऐसा पत्थर दिल, मतलब क्या कहूँ। और एक बाप वो है जो वीडियो देख रहा है, मैं लाइव में आके आप लोगों से हर बार रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग मेरे बेटे के लिए दुआ करिए, मेरा बेटा जल्दी से सही हो जाए। वो इंसान भी वीडियो को देख रहा है, उसके बावजूद भी वो इंसान क्या बोले, दवाई का पैसे की ही उम्मीद नहीं है मेरा। मैं जिंदा पागल हो चुकी हूँ दोस्तों, मुझे नहीं पता मैं दिमाग के संतुलन कब तक बनाए रख पाऊंगी, लेकिन पागल हो चुकी हूँ।
किसी को किसी पर इस दुनिया में कोई दया नहीं आता। अगर आपका पति छोड़ देता है ना तो आपका घर वाला कोई नहीं है, कोई नहीं है। मेरी खुद की माँ की तो आज ये उम्र है, परमात्मा जानता है, परमात्मा। मेरी माँ आज से कई साल पहले से ही ऐसी है, चाहे दस साल पहले मान लो, चाहे बीस साल पहले मान लो, शुरू से ऐसी है मेरी माँ। मैं सोचती थी कभी सोशल मीडिया पर मेरी माँ के बारे में मैं जिक्र नहीं करूँगी, लेकिन मेरे अंदर ही अंदर इतना घुटन, इतना परेशानी, इतना तकलीफ होने लगी है ना, क्योंकि जो मेरा गृहस्थ जीवन है इसमें तहलका मचा हुआ है। इस वजह से मैं बता रही हूँ ताकि मैं थोड़ा सा हल्का हो जाऊँ। बाकी मेरा मन तो नहीं करता ना तो पति के बारे में बात करने का मन करता है, ना मम्मी के बारे में बात करने का मन करता है। रही बात वीडियो की, तो मैं सारे दिन काम करके ब्लॉगिंग चैनल कर लेती हूँ, लेकिन मेरी हालत ऐसी है, देखिए मेरे घर की स्थिति है ना बहुत बुरी हो चुकी है। घर में सामान कपड़ा सब कुछ फैल जाएगा। अभी भी मैं जो है रिपोर्ट निकालूंगी, सारा सामान बिखेर के जाऊंगी। वहाँ मेरा बच्चा किस हालत में है परमात्मा जानता है, प्रभु जानता है। मैं रोना नहीं चाहती, मेरे आंखों में से आंसू ही सूख गए हैं। अब मैं उसमें से लेके जाऊंगी, डॉक्टर देखेंगे। डॉक्टर ने बोला है अगर एक भी परसेंट इसको फर्क नहीं पड़ा शाम तक की रिपोर्ट आने तक, तो इसको जेकलोन हॉस्पिटल जयपुर में सबसे बड़ी हॉस्पिटल है बच्चों का, उसमें रेफर कर दिया जाएगा। सोचिए अकेली औरत अगर उसमें रेफर कर दिया जाए, ठंडा का मौसम है, छोटा वाला बीमार हो रहा है, उसको जुकाम खांसी हो रहा है, मैं क्या करूं, कैसे क्या करूं। मुझे जीते जी नरक तो क्या, मतलब वो बोलते ना, अगर तुमको जिंदा नरक का दर्शन करा दिया मेरे पति ने, और वो खुश है अपनी जिंदगी में। कुछ नहीं कहूंगी, क्योंकि ये जो वक्त और हालत है ना, मुझे पूरी तरह से तोड़ के रख दिया है। बस इतना कहूंगी कि भगवान मेरी तबीयत और मेरे बच्चों को सही रखो, मुझे इतना शक्ति दो कि मैं दोनों बच्चों को पाल पाऊँ, सब कुछ मैनेज कर पाऊँ। मुझे मत तोड़ो, अगर मैं टूट गई ना तो शायद मैं खड़ी नहीं हो पाऊँगी। मुझे इतना ज़्यादा चक्कर आ रहा है ना नींद की वजह से, ऐसा लग रहा है मैं पड़ जाऊँ, और अगर मैं ऐसे बैठी भी रही ना तो भी सो जाऊँगी, ऐसे हालत है। लेकिन शाम तक देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। बस एक दुआ ही है जो मैं आप लोगों से कह सकती हूँ कि आप लोग प्लीज़ मेरे बेटे के लिए दुआ करना कि वो जल्दी से सही हो जाए, क्योंकि मैंने बहुत कुछ अपनी लाइफ में बर्दाश्त किया है, बहुत कुछ बर्दाश्त किया है, और अब जो मेरे साथ हो रहा है तभी भी मैं बर्दाश्त ही किए जा रही हूँ। मेरे पति को लग रहा है मैंने उसे ऐसे ही जाने दिया। मेरे बच्चों की वजह से है ना मेरे पैरों में रस्सी लग गई है, नहीं तो मैं पता नहीं क्या कर बैठती। मैं कोई भी काम करती हूँ ना, कोशिश करती हूँ कि ये काम करूँगी तो आगे क्या होगा और ये काम करूँगी तो पीछे क्या होगा, आगे पीछे क्या सोच के करती हूँ। उसी का फ़ायदा मेरे पति ने उठाया, आज भी उठा रहा है। आज अगर वो मुझे ज़्यादा नहीं पाँच हज़ार रुपये ना तीन साल चार साल बाद में कोई बहुत बड़ी डिमांड नहीं होती, खास करके तब जब बच्चे की दवाई का पैसा मांग रही हूँ, भीख मांग रही हूँ भीख, लेकिन वो तब भी नहीं दे रहा है।
मेरी ऐसी बदकिस्मती है, जहाँ मेरे बच्चे ही सही नहीं रहता है। मैं पता है कैसी हूँ मैं। सब कुछ छोड़ दिया मैंने, बच्चों के लिए सब कुछ छोड़ दिया, उस आदमी को जाने दिया, उसके घर वालों से लड़ाई नहीं किया, कुछ ही नहीं किया, आज भी कुछ ही नहीं कर रही हूँ। लेकिन फिर भी वो आदमी मुझे इस तरह से तोड़ा है ना, मुझे क्या बताऊँ कि मुझे किस हालत में छोड़ा है। आप लोग देख ही रहे हैं कि मेरे साथ क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। और इसमें ज़रा सा भी कुछ भी फेक नहीं है। और आजकल है ना, सच कहूँ तो मुझे ना तो रिपोर्ट दिखाने का मन कर रहा है, वीडियो में शेयर करने का मन कर रहा है, ना ही कुछ और। बस मैंने एडमिट का आप लोगों के साथ इसलिए शेयर किया था कि हाँ ये ओरिजिनल है। कभी भी आगे जाके ये तारीख और ये डेट जो भी है याद रहे, ज़रूरत पड़े तो मैं बता पाऊँ। मेरी खुद की हालत इतना ज़्यादा ख़राब हो चुकी है ना, वो मुझे पता है। लेकिन उस कसाई को दया नहीं आता है, ना ही मेरे माँ को दया आती है। माँ का तो अभी उम्र ही नहीं है, लेकिन वो रह तो सकती है ना कि जैसे मैं अभी आई हूँ, मेरे पास एक डेढ़ घंटे का समय है, खाना बना के बस निकल जाऊँगी, ना तो कपड़ा चेंज करूँगी ना कुछ करूँगी, बस खाना बना के निकल जाऊँगी। कार्ड लेने के लिए आई हूँ, सबसे पहले मैं कार्ड ले लूँगी। सुबह से अब तक दोस्तों मैंने खाना नहीं खाया, मेरा बच्चा सुबह से भूखा है, भूखा है, सुबह से रोटी नहीं खाया है। जिस देवता को मैं मानती हूँ ना, मैं उसी से, उसी को साक्षी रखकर बोलती हूँ, मेरा बच्चा सुबह से दोनों अभी तक कुछ भी नहीं खाया है। सोनू का तो बीमारी ज़्यादा है, वो तो सांस ही नहीं ले पा रहा है। इंसान ज़िंदगी और मौत के बीच में जूझ रहा है, फिर भी उस बाप को दया नहीं आता, फिर भी उस नानी को दया नहीं आता कि बच्चे का ये स्थिति है तो दूसरे के घर में मैं काम पे जाऊं। लेकिन वो बंदी यहाँ से जाने के लिए मेरे साथ इतना झगड़ा। ये मेरे बेटे को मेरी माँ जो है गोलू कहती है, कहती है गोलू इतना बीमार होता है, इसको क्या हुआ है, इसको बीमार मतलब कैसे हो जाता है, मतलब ऐसे ऐसे बातें कहता है। ये मैंने ज़िंदगी में पहली बार इसी को देखा है इस तरह से बीमार होते हुए। यानी इतना ज़्यादा मतलब क्या कहूँ, मेरे दिमाग का दही बना देती है, नहीं बता सकती, बता नहीं सकती, बता नहीं सकती करते करते ना मैंने अपने आप को हल्का करने के लिए आप सबको सब कुछ मैंने बता ही दिया। इतना काफ़ी है किसी भी फैमिली को समझने के लिए कि अपनी ज़ुबान से मैं जो भी बोल रही हूँ। और मेरी जो हालत है, परमात्मा किसी को मत देना, किसी को मत देना है, मेरे बेटे को सही कर दो मुझे। और तुमसे ना दुनिया की दौलत चाहिए, ना उस आदमी का आने का उम्मीद करती हूँ। बस मेरी तबीयत ठीक रखो, मेरे बच्चे का तबीयत ठीक रखो, और कुछ नहीं चाहिए।